करोजन जो बात करते हैं जेनरली हम देखते हैं या फिर टीचर जेनरली पढ़ाते हैं लोर क्लासिस में कि आयरन का जंक लग जाना आयरन का जंक लग जाना करोजन कराता है जंक लगना करोजन तो आयरन का जंक लगना सिर्फ एक टाइप है करोजन का मतलब फूल डेफिनिशन नहीं हो करोजन का जो फूल डेफिनिशन है वह आप यहां पर पढ़ाओगे और जो की हर जगह यहीं यूज होगा चाहें आप ट्वेल्थ में जाओ चाहें आप सिया फिर इंजिनेरिंग और फिर पर यह जो बी कर रहे हो आप फिर कर घो क्रोजन का जो डेफिनिशन है का रिंडर्ड डेफिनिशन नहीं आएगा प्रोजन इश नेच्रेल प्रोसेस थैट कन्वार्स है रिफाइंड मेंटल है कि इंटु मीं इस टेबल फॉर्म सच अच dilified hydrogen sulfide मतलब कि जो metal है तो जब उसमें होता है तो क्या होता है कि अपना more stable form जो उसका होता है जैसे घ्रती के अंदर से करते हैं धर्ती के अंदर से या फिर कहीं क्रस्ट से कहीं साइडिमेन्ट Isaiah कोई भी मेटल हम सब्सक्राइट करते ह符 तो ऐसके ऐसके उक्साईडל सलफाइड या प्र फिर फ़ीमिटाक्साइड जो उसके केमिकली est рядом होता ह κιौ्स सेंथे उसी फिर मिलता है ते उसको राFFC непोद्सक्राय करके हम इसको मेटल वनाते हैं is divine करके डानाते हैं तो केमिकली स्टेबल कही नहीं नहीं रहता याक हम में इस blended फॉम में अमें मिला था तो यहने हमें उसको छोड़ देते हैं में अपने उसством में ही जाना रहता है जिस फर्म में मिला था तो जैसा कि अगर कार्मन इसका औक्साइड के फर्म में मिलता है हीमाटाइड मैंगनाटाइड ओर से तो अग्साइड के फर्म मिलता है जब उसको छोड़ देते हैं इन दा प्रजेंट्स ऑफ एस तुओ एंपर अपर प्रजेंट्स ऑफ नमी के नमी होता है वहां पर कुछ वाटर वेपर होता है तो फिर उसे उसे औक्साइड के फर्म में चेंज होना चाहता है और उसी इको रस्टिंग बोलते हैं मतलब more chemically stable form में वह भी जाना चाहता है तो यहीं आपे बता रखा है कि एक natural phenomenon है जो कि जिसमें की metals जो है chemically stable form में जाना चाहते हैं और chemically stable form oxide भी हो सकता है उनका hydroxide भी हो सकता है sulfide भी हो सकता है dependent on the that metal अब it is gradual destruction of material जो corrosion है gradual destruction of material धिरे धिरे होता है usually a metal by chemical और electrochemical reaction with their environment corrosion engineering is a field dedicated to controlling preventing corrosion corrosion engineering generally corrosion को prevent कैसे करें different इसके form होते हैं coat कर दो उस material को या फिर उसमें कोई और मेटल का एक पतला साथीन लेयर चड़ा दो या फिर उसको ऐसे conditions में रखो कि वो corrosion free रहे हैं तो इसको पूरी field को corrosion engineering बोलते हैं इसमें corrosion से frequent किया जाता है अलग-अलग material को अब देखिए हैं पर corrosion causes damage to car bodies generally आप देखता हो के junk लग जाता है bridges iron railings ships जो ships जो है पानी में जो चलती है and to all object made of of metal जो की metal से बना हुआ especially those of iron iron में तो रस्टिंग लगता ही लगता है generally इसलिए iron का example लेते हैं लेकिन किसी भी चीज का corrosion हो सकता है किसी metal का corrosion हो सकता है बस उसके favorable condition होने चाहिए कि वह अपना more stable form में जा सके और generally चीज़े जो हमारे पास होती है आयरन की मनी होती है और आयरन में बहुत जल्दी corrosion जो है रस्टिंग हो जाता है तो generally लोग आयरन का example देते हैं और दिमाग में भी हमारे होता है कि आयरन में होता है corrosion of iron is serious problem every year an enormous amount of money is spent to replace damaged iron आयरन